आपना हर एक का योगदान है, हर एक का अपना माहत्मे है, और हर किसी ने रास्ट के उज्वल भविश के लिए इस सदन में रहते हुए जो भी योगदान कर सकते हैं करने का प्रयास किया है और उन सब को राश कभी भूल नहीं सकता है मेरी तरफ से आपके इस सब उत्तम सेवाओं के लिए आप सब को बहुत-बहुत बढ़ाई हैं और भविशे के लिए आपको बहुत-बहुत शुब भाबनाए दिए ये सदम उन वरिष्ट महनुभाव का है कि जिनके जीवन का अनुभाव सदन में वैल्यू एडिशन करता है समाज जीवन के आशा अकांख्षाओं को एक निश्पक्ष भाव से तराजू से तोल करके भविश्य की समाज विवस्ता में क्या पुरक होगा क्या पुरक नहीं होगा उसका लेखा जोखा करने का सामर्थ इस वरिष्ट सदन में रहता है वरिष्ट महनुभाव से रहता है और उसके कारण यहाँ पर जो बात बताई जाती है उसका अपना एक विशेश मुल्य है उसका एक वहिश महत्व है और वो महत्व ही है जो हमारी नीती निर्धारन में बहुत बड़ी एहम भूमी का आदा करता है हमारे बीश में आदर्निय पराशन जी जैसे महनुभाव जिन्हों अपने जीवन में एक प्रोफेशनलिजम के साथ साथ एक तपस्वी जीवन भी जिया है ऐसे लोग हमारे बीश में सदन में से हम उनको मिलाव नहीं मिलेगा दो भारत जिनके लिए गर्व करता है इसे खिलाडी सिमान दिलीब जी और सचीन जी ये दो भी आने वाले जिन्हों हमारे बीश में उनका अलाब हमें नहीं मिल पाएगा प्रोफेसर कुरियन सहाब को हमेशा लोग याद करेंगे उनका हस्ता हुआ चहरा हमेशा और सीखना चाहिए कि बात तो वही बता नहीं है लेकर हस्ते हुए से बता ली है उनकी विश्ष्टा रही और उसकी कारण संकत की घड़ी में भी सदन को ठीक से चलाने में उनकी एहम फूमी का रही है यह बता सही है कि हम में से बहुत कम लोग हैं जिसके पीछे दल और डल की विचार धारा का नाता न रहा हो बहुत कम लोग है जादा तरह हम वही लोग हैं जिनका कोई इनकोई वो बैक्राउंड है और इसलिए स्वाभाविक है कि यहां पर उन बातों को प्रतिश्टापित करने के लिए हम लोगों का प्रयास रहना भूद स्वाभाविक भी है लेकिन ये भी अप्रेक्षा रहती है कि जो ग्रीन हाउस में होता है वो रेड हाउस में होना ही चाहिए जरूरी नहीं है और इसलिए कोई कि वरिष्ट सदन का एक महात्मा है रहता है हर एक ने अपने पनी उस भूमी का को निभाया है मैं मानता हूँ शायद आप मैं ऐसे बहुत लोग होंगे जिन्नोंने सोचा होगा कि जब आखरी सत्र होगा तो ये विशे मैं उठाऊंगा मैं इससे तैयारी करके जाऊंगा कि जाते जाते एक बड़ा इतिहासिक भाष्ण करके जाऊं मैं ऐसे विचान रक्तर के देश के लिए कुछ एक महत्वपूर्ण काम के अंदर अपना योगदान दे करके जाऊं लेकिन शायद वो सहुखाज आप लोगों को जाते जाते नहीं मिला और उसके लिए यहांच की जिम्मवारी नहीं है यहां से यहां तक हम सब की जिम्मवारी है कि आपको ऐसे ही जाना पड़ रहा है अच्छा होता आप जाने से पहले कोई महत्वपूर्ण नेड़े में बहुत ही उत्तम प्रकार की भूमी का निभा करके आखिर आखिर में को अच्छित रहे गए कल तो लग रहा तक शायद आज ये भी मोका छुड़ जाएगा लेकिन चैर्मेंश्री ने काफी महनत की सब को समझाने का प्रयास किया सब को साथ लेगने का प्रयास किया सिमान बीजय जी भी लगे रहे आखिर के यह संबह हुआ कि आज सभी जाने वा बीच में तो आपको जुरूर अफसर मिला है उसका अपने उपयोग भी किया है वह जुट गया है टिपल तलाग जैसे महत्वपण निर्णे जो इंदुस्तान के आने वाले इतिहास में बहुत बड़ी भूमिक आदा करने वाले हैं उसका निर्णे करने की प्रक्रिया से आ आज नहीं तो दस साल बीस साल बाद जुरूर रहे गए असा मैं मानता हूं लेकिन अच्छा होता कि सारी चीज़े हम कर पाते हैं मैं फिर एक बार जो सभी महने आदर निर्ण सदर से गन जा रहे हैं उनको शुपकामनाय देता हूं मैं आपके साथ ही के नाते आपके आगर करूंगा का आप यह मत मानिये कि सदन के दर्वाजे बंद होने से इस पूरे परिसर के दर्वाजे बंद होते हैं आपके लिए इस परिसर के दर्वाजे खुले हैं प्रधान मत्री का कारेले खुला है देश के लिए हित्में आपके मन में जब भी जो भी विचार आएं मैं फिर एक बार आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, बहुत बहुत सुपक्रामणाई देता हूँ वानरबल लीडर अप्वेशन आपको बहुत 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 बढ़ दोशाल के बाद एक तिहाई मेंबर पार्लिमेंट इस सदन में रिटायर होते हैं और रिटायर